हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे इस नए वीडियो में। मैं रोहित और आपके सामने ये वीडियो बनाने वाला हूँ बिहार स्टार्टअप पॉलिसी के रिगार्डिंग एक अपडेट आया हुआ है, उसके बारे में मैं आपको ये वीडियो के माध्यम से बताने वाला हूँ। अगर आप मेरे इस चैनल में नए हैं, नहीं जानते हैं बिहार स्टार्टअप क्या होता है, तो प्रीवियस वीडियो देख लीजिएगा। आपको स्टार्टअप के अंतर्गत कैसे फॉर्म फिलअप है उस पर भी वीडियो बनाया हुआ है। स्टार्टअप में क्या आइडिया चाहिए उस पर भी वीडियो बनाया हुआ है, ठीक है। तो सबसे पहले ये एक बार आप लोग गौर कीजिएगा कि ओरिएंटेशन प्रोग्राम क्या होता है, ठीक है। बहुत लोग आप लोग क्वेश्चन कर रहे हैं कि ओरिएंटेशन प्रोग्राम क्या होता है, जो इधर हाल फिलहाल में हुआ था पटना में उद्योग भवन में। ओरिएंटेशन प्रोग्राम में किसको किसको भाग लेना है, किसको भाग नहीं लेना है, तो सबको बारे में ये हम वीडियो में जानकारी देंगे। सबसे पहले तो आपको मैं लिस्ट दिखाना चाहता हूँ जिनका सिलेक्शन हुआ है मेरे माध्यम से, मेरे यूट्यूब चैनल के माध्यम से। हम लोग कुछ ऐसा करते हैं कि आप लोग फ़ोन करते हैं हमारे नंबर पे, आपको लोन लेना है। सबसे पहले हम लोग आपको गाइड करेंगे कि बिहार स्टार्टअप के अंतर्गत कैसे फॉर्म भरें जो सिलेक्शन हो जाए, ठीक है। और इसमें स्टार्टअप का जो न्यू आइडिया होता है, जो जो सर्किल किया हुआ है वो हम लोगों का ही क्लाइंट है जिनका सिलेक्शन हुआ है, मतलब सब्सक्राइबर हैं आप लोग, ठीक है। बहुत लोग मेरे घर के आसपास से भी आते हैं फॉर्म भरवाने के लिए और आइडिया जो होता है स्टार्टअप का वो हम लोग उनको देते हैं और उनका सबका सिलेक्शन हो जाता है। तो ये कुछ नाम है जो सर्किल किया हुआ है, आप लोग देख सकते हैं कि इन लोगों का जो है फाइनल लिस्ट में नाम है, इन लोगों का सिलेक्शन हो चुका है बिहार स्टार्टअप के अंतर्गत। अब आते हैं हम लोग दूसरे सवाल पे कि स्टार्टअप ओरिएंटेशन प्रोग्राम जो उद्योग भवन में कंडक्ट कराया जाता है वो क्या होता है और कौन-कौन उसमें भाग ले सकता है। भाग भैया वही ले सकता है जो जिनका स्टार्टअप के लिस्ट में नाम आया हुआ है। उनको ईमेल जाएगा, ईमेल पे आपको बताया जाएगा कि आप लोग आइए और ओरिएंटेशन प्रोग्राम में ज्वाइन कर सकते हैं। गांधी मैदान गेट नंबर सात के पास उद्योग भवन है, वहाँ पे। अभी वीडियो भी मैं दिखाऊंगा वहाँ का कि आपको प्रॉपर एड्रेस पता चल जाएगा, ठीक है। वीडियो में बने रहिएगा लास्ट तक। अगर आपको बिहार स्टार्टअप में इंटरेस्ट है, आपको लोन लेना है, ठीक है। सबसे पहले ओरिएंटेशन प्रोग्राम क्या होता है, तो ये ओरिएंटेशन प्रोग्राम का पीडीएफ है, यही वहाँ पे एक्सप्लेन किया जाता है उद्योग भवन में। आप लोग इस वक्त देख सकते हैं सेशन वन में है आपका basics of starting a new business and difference between traditional business and startup. आपको समझाया जाएगा सेशन वन में कि ट्रेडिशनल बिजनेस और स्टार्टअप में क्या अंतर है। आपको एक एक चीज़ जो है ये ओरिएंटेशन प्रोग्राम जिनका जिनका सिलेक्शन हो गया है वो आ भी सकते हैं गांधी मैदान गेट नंबर सात उद्योग भवन में, या तो आप अपने घर बैठे ही आपको ग्रुप में लिंक भेज दिया जाएगा ओरिएंटेशन प्रोग्राम का, वहां से भी आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं। इसमें एक एक चीज़ आपको बताया जाएगा कि बिजनेस प्लान क्या है आपका, कैसे डिजिटल मार्केटिंग के माध्यम से आप अपने बिजनेस को ग्रो कर सकते हैं, फंड कहाँ से लाना है, रेवेन्यू कैसे जनरेट कीजिएगा, ये पीडीएफ में यही सब है। और ओरिएंटेशन प्रोग्राम में भी इसी को एक्सप्लेन किया जाता है आप लोगों के लिए, ट्रेडिशनल बिजनेस और स्टार्टअप में क्या डिफरेंस, यही सब। सेशन टू आएगा, फिर दूसरे टीचर आएंगे सेशन टू में, इसमें बताएंगे कि फिनांस को कैसे आप अपने स्टार्टअप में ढाल सकते हैं, लीगल रिक्वायरमेंट क्या क्या होता है, एलिजिबिलिटी बताएगा कि क्या क्या आपका स्टार्टअप का है। आप लोग एक बार इस वीडियो को रोक रोक के आप लोग देख लीजिएगा। अगर आप चाहते हैं कि ये पीडीएफ आपको मिले तो व्हाट्सएप पे हाई कीजिएगा, नीचे लिखिएगा ओरिएंटेशन प्रोग्राम पीडीएफ, आपको ऑटोमेटिक मैं भेज दूंगा वहाँ पे। बाकी बात आप लोग देख सकते हैं, मर्जर एंड अकाउंटिंग के बारे में समझाया जाएगा, ऑडिट के बारे में, टैक्सेशन डायरेक्ट इनडायरेक्ट क्या होता है, ये सब आपको बताया जाएगा। आपको क्या क्या लाइसेंस रजिस्ट्रेशन लेना है अगर आप स्टार्टअप कर रहे हैं तो, ठीक है। सेशन थ्री में देखिए आपको कंप्यूटर आईटी मार्केटिंग के बारे में भी समझाया जाएगा कि वेबसाइट कैसे बनाएं, वर्ड एक्सेल में कैसे काम करना है आपको, ऑडियंस को कैसे अट्रैक्ट करना है अपने में, एक एक चीज़ आपको ओरिएंटेशन प्रोग्राम में समझाया जाता है, इसलिए बहुत इंपॉर्टेंट है। जिनका सिलेक्शन नहीं हुआ है बिहार स्टार्टअप में भैया वो ओरिएंटेशन प्रोग्राम नहीं कर पाइएगा आप लोग। हालांकि ये पीडीएफ देख के पढ़ के समझ सकते हैं आप लोग कि स्टार्टअप क्या होता है और कैसे कैसे एग्जाम होता है, इसका पैटर्न क्या होता है। तो जिनका सिलेक्शन हो गया स्टार्टअप में उनके लिए था ये वीडियो। जिनका सिलेक्शन नहीं हुआ है, कुछ कोई योजना का लाभ नहीं लिए हैं, तो व्हाट्सएप पे हाई कीजिए, हम लोग आपको आइडिया देंगे और आइडिया देने के बाद आपका सिलेक्शन भी निश्चिंत हो जाएगा। देखिए पैटर्न ऑफ एग्जाम क्या आता है, सौ क्वेश्चन आता है। सौ क्वेश्चन में से 98 क्वेश्चन जो एमसीक्यू होता है और 98 क्वेश्चन हर क्वेश्चन में चार चार गो ऑप्शन देगा आपको। दो क्वेश्चन जो है इसमें सब्जेक्टिव होता है, जो कि आपको चार पांच लाइन का लिखना पड़ता है कि स्टार्टअप के बारे में बताइए, आपको क्यों अलग लगता है कि आपका स्टार्टअप सबसे अच्छा है। दो क्वेश्चन पूछेगा लास्ट का। पचहत्तर मिनट मिलेगा, उससे ज़्यादा आपको नहीं मिलेगा। निगेटिव मार्किंग नहीं है, जो आपको क्वेश्चन का सीट दिया जाएगा वही पेन पेपर बेस्ड एग्जाम है, कोई कंप्यूटर पे एग्जाम नहीं होता है। आपको पेपर दिया जाएगा, वो क्वेश्चन का सीट रहेगा सौ क्वेश्चन का, उसमें टिक मारिए, लास्ट का दो क्वेश्चन लिखिए और जमा कर दीजिए चुपचाप, ठीक है। निगेटिव मार्किंग नहीं है, ना ही कोई हाईएस्ट मार्किंग है, ना ही कोई कट ऑफ है कि जनरल का ओबीसी का, ये सब कुछ भी नहीं है। जिनका ऊपर से तीस गो चालीस गो हाईएस्ट मार्क आता है उनको सेलेक्ट कर लिया जाता है। तो ओरिएंटेशन प्रोग्राम हो गया, उसके बाद आपका एग्ज़ाम होगा। एग्ज़ाम का जो ईमेल आया है वो भी मैं आप लोगों को दिखा ही देता हूँ एक बार। ये देखिए ईमेल, ये दो दिन पहले सबको ईमेल आया था जिनका जिनका सिलेक्शन हुआ है कि आपका एग्ज़ाम जो है 24 अप्रैल को 11 बजे से, लेकिन इस चीज़ को बदल दिया गया है अब, बहुत बड़ी अपडेट है ये, इसीलिए मैं बोलता हूँ आप लोग इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, ठीक है। तो 11 बजे से था, लेकिन अब टाइम को चेंज कर दिया गया है, नया टाइम है साढ़े बारह बजे, साढ़े बारह बजे से आपका एग्ज़ाम होगा। तो जैसे ही आपका एग्ज़ाम हो जाएगा, दो तीन दिन में रिजल्ट आ जाता है। मान लीजिए 24 को एग्ज़ाम है तो 26 को रिजल्ट आ जाएगा आपका बिहार स्टार्टअप का, यही 26 अप्रैल को ही 2023 में, ठीक है। फिर आपका 30 को होगा प्रेजेंटेशन। अब प्रेजेंटेशन कैसे बनाना है, ये देखिए कुछ प्रेजेंटेशन का, ये जैसे कि स्त्री है इनका, जो नाम है इनका ट्रेड का वो है, ये मतलब सैनिटरी पैड बनाएँगे जो रीयूजेबल हो सके। अब देखिए इनका इनका कैसे बनता है, प्रेजेंटेशन का आपको कैसे बनाना पड़ता है। प्रेजेंटेशन बना के आपको वहाँ पे लेके जाना पड़ेगा, इसको एक्सप्लेन करना पड़ेगा अच्छे से, चार गो पाँच गो के सामने आपको एक्सप्लेन करना पड़ता है एक एक चीज़ को, ठीक है। आपको एक एक चीज़ दिखाना पड़ेगा कि आपका जो हर मंथ में क्या क्या सेल रहेगा, कैसे आप इस बिजनेस को आगे बढ़ाइएगा, तो ये आपको एक्सप्लेन वहाँ करना पड़ेगा। एग्ज़ाम जब निकल जाएगा आपका, एग्ज़ाम निकलने के बाद आपको फिर प्रेजेंटेशन का ईमेल दिया जाएगा, उस ईमेल को देखिए और पहुँच जाइए उद्योग भवन, उद्योग विभाग, फ्लोर नंबर थ्री, ठीक है, नया सचिवालय। आपको एक एक चीज़ इसमें दिखाना पड़ेगा कि पहला साल दूसरा साल में इसका कितना टारगेट रहेगा सेल्स का, एक एक चीज़ एक्सप्लेन कीजिएगा। जब वहाँ के पैनल को अच्छा लगेगा आपका प्रेजेंटेशन तो ही आपका सिलेक्शन किया जाएगा। कुछ और भी है मेरे पास प्रेजेंटेशन, मैं आपको वो दिखाना चाहता हूँ। ये दूसरा प्रेजेंटेशन है, ये है बनाना फाइबर। अब बनाना फाइबर फाइबर से भी बहुत सारा सामान बनता है, प्लेट बनता है, पेंटिंग बनता है, धागा वगैरह बनता है। तो बनाना फाइबर का भी प्रेजेंटेशन है, ऐसा बनाना है आप लोगों को। अगर आप लोग को प्रेजेंटेशन नहीं आ रहा बनाने तो कांटेक्ट कर सकते हैं आप लोग आराम से। मैं नंबर आपको लास्ट में दे दूंगा या डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा, वहाँ से देख के आप लोग कांटेक्ट कर सकते हैं। आप अपना फॉर्म भरवा सकते हैं, आप लोन ले सकते हैं। एक एक स्टार्टअप का जो है एकदम बेसिक से चलेंगे हम लोग, आपको कोई ज़्यादा बोझ आपको नहीं दिया जाएगा। बस जैसे जैसे बोलना है हमारे टीम के द्वारा आपको वैसे वैसे करना है। ये देखिए, तो ऐसे आपको प्रेजेंटेशन आपको बनाना पड़ता है और वहाँ पे एक्सप्लेन करना पड़ेगा। आप लोग एक बार देख लीजिएगा वीडियो को रोक के। अगर आप चाहते हैं कि ये सब प्रेजेंटेशन आपके व्हाट्सअप पे हो तो सिंपली हाई कीजिएगा व्हाट्सअप पे, मैं ये भी भेज दूंगा आपको। तो मैं अब आपको समझाने वाला हूँ कि जो ओरिएंटेशन प्रोग्राम वो होता कहाँ है। ये देखिए, गांधी मैदान गेट नंबर सात है ये। आगे मैं वीडियो को प्ले कर देता हूँ। ये गांधी मैदान गेट नंबर सात है, इसके जस्ट अपोजिट में ये रहा आपका उद्योग विभाग, जहाँ पे बिहार स्टार्टअप का ओरिएंटेशन प्रोग्राम होता है। यहीं पे आपके जनरल सेक्रेटरी, प्रिंसिपल सेक्रेटरी सब बैठते हैं। ये उद्योग विभाग का है। ये देखिए, यही ये है जीरो लैब, यहीं पे आपका होता है ओरिएंटेशन प्रोग्राम, जीरो लैब के अंदर ही होता है। तो बस आपको मेन गेट से आना है, इसमें घुस जाना है, कहीं नहीं जाना है। देखिए अंदर का अंदर कैसे आपका क्लासेस वगैरह चल रहा है ओरिएंटेशन प्रोग्राम का, वो आप देख सकते हैं।
वेबसाइट से आप ले पाएंगे
ठीक है, ऑनलाइन
काफी सारे हमारे जुड़े हुए हैं, हम लोग इस बारे में बात बात करते हैं, ठीक है।
ऐसा है सर कि ऑल फ्रॉम डिफरेंट बैकग्राउंड।
आप, आप अगर आप डिसाइड करते हैं ना तो आप बेहतर डिसाइड कर सकते हैं। तो कैसे दे सकते ठीक है, ठीक है, हम लोग आपकी पॉइंट को लेंगे तो टेक it to after the session because because online जुड़े हुए लोग ऑनलाइन लोग जुड़े हुए हैं,
किस तरह के होते हैं? पहला तो पब्लिक लिमिटेड कंपनी, प्राइवेट लिमिटेड कंपनी, ओबीसी हो गए, सोल सोल प्रोप्राइटरशिप हो गए, पार्टनरशिप हो गए, और लिमिटेड
तो जैसा मैंने वीडियो में आपको दिखाया कि कहाँ पे आपको आना है, ओरिएंटेशन प्रोग्राम कैसे ज्वाइन कर सकते हैं, 10 लाख का लोन कैसे ले सकते हैं, तो ये होता है फुल प्रोसेस। बिहार स्टार्टअप में अच्छे से फॉर्म भरिए, नहीं समझ में आ रहा है तो कॉल कीजिए, नंबर आपके सामने है, कॉल कीजिए। ये बिहार स्टार्टअप का यूट्यूब चैनल का नंबर है, आपको इस पे जानकारी दिया जाएगा, एक एक चीज़ समझाया जाएगा। फिर आपको 10 लाख का जो लीन लोन है बिहार स्टार्टअप के तहत से, वो आपको दिलाने का काम किया जाएगा। बाकी अगर किसी चीज़ में आप लोगों को दिक्कत है तो भी आप लोग, ये मेरा व्हाट्सअप नंबर भी है, कॉलिंग नंबर भी, भी इस पर कॉल करके आप लोग जानकारी ले सकते हैं। और इस वीडियो में अगर कहीं कोई दिक्कत लगा हो या कोई डाउट हो तो भी आप लोग इस वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिएगा, नहीं तो व्हाट्सएप, मेरे व्हाट्सएप पे भी डायरेक्टली जुड़िए। आप लोग शर्माइए मत, बिजनेसमैन बनना है, कुछ बड़ा करना है इस ज़िंदगी में आप लोगों को, है ना, तो डरना नहीं, हम भी आपके जैसा एक आम आदमी ही हैं, ठीक है। आराम से कॉल कीजिए, हम आपको कभी भी रिस्पॉन्स देंगे, कोई दिक्कत नहीं है। बाकी बिहार स्टार्टअप में कैसे आपको लोन दिलाना है वो मेरा जिम्मेवारी रहेगा, मेरे यूट्यूब चैनल का जिम्मेवारी है, ठीक है। तो जुड़िए हम लोगों से। तो आज के लिए बस इतना ही, इस वीडियो को अब यहीं पे हम लोग अंत करते हैं, मिलते हैं अब दूसरे वीडियो में। Thank you so much.